बधिर लोग अपनी भावनाओं या मानसिक स्वास्ते आवशक्ताओं को प्रभावी ढंग से व्यक्त नहीं कर सकते हैं बधिर व्यक्तियों के पास अपनी भावनाओं और मानसिक स्वास्ते आवशक्ताओं को व्यक्त करने के विवित तरीके होते हैं इसमें सांकेतिक भाषा संचार, लेखन, द्रिश्य, इत्यादी शामिल है कई लोग अपनी भावनाओं को साजा करने के लिए कला, संगीत, आदी जैसे रचनात्मक माध्यम भी ठूनते है मानसिक स्वास्थे आवशक्ताओं को पूरा करने के लिए परिवार या दोस्तों का समर्थन परियाप्थ है परिवार और दोस्तों का समर्थन महत्वपूर्ण है हाला कि मानसिक स्वास्थ्य पेशिवरों का समर्थन भी महत्वपूर्ण है ऐसा क्यों? मानसिक स्वास्थ्य पेशिवर गोपनियता सुनिश्चित करते हुए आपनाओं को साझा करने के लिए एक सुरक्षित और गेर निरनायात्मक स्थान प्रदान करते हैं। मानसिक स्वास्थ्य के बारे में बात करना अक्सर वर्चित माना जाता है। मानसिक स्वास्थ्य के बारे में खुल कर बात चीत करना बेहट जरूरी है। इससे बद हर समुधाय में मानसिक स्वास्थ्य से जड़े कलंग को कम करने में मदद मिल सकती है। अन्य लोगों की अनुभवों को जानना और जो कुछ आप छेल रहे हैं उसे दूसरों के साथ साज़ा करना, किसी को बेहतर मैसूस करने में मदद कर सकता है. याद रखे, मानसिक और शारीरिक स्वास्थय आपस में जुड़े हुए हैं और समान रूप से महत्वपूर्ण है. मानसिक स्वास्थय के बारे में जागरुपता फैलाना और जो अनुभव हो रहा है, उस पर चर्चा करना महत्वपूर्ण है. संक्षेप में हमने अब तक नौ महत्वपूर्ण मिथक प्रस्तुत किये हैं. जबकि हमने नौ मिथकों का चयन किया हैं, ऐसे और भी कई सारे मिथक है. हमने लक्षित तर्शकों से मेल खाने वाली चीज़ों के आधार पर नौ का चयन किया. इन्हें अपने दोस्तों और प करने रहे.